हेलो गाइज, मैं हूं आर्यन और आज के इस वीडियो में हम आपको Axis Bank के न्यू FD इंटरेस्ट रेट से जुड़े हर एक बातें बताएंगे जो FD करने से पहले आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है, और साथ ही साथ FD का क्राइटेरिया और रूल्स के बारे में भी बताएंगे और एक एग्जाम्पल के तौर पे भी बताएंगे अगर आप एक लाख का FD करते हैं तब कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको मिलने वाला है। ये सभी बातें डिटेल्स में बताएंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। गाइस, अगर आप किसी बैंक में FD करते हैं तब उस बैंक का FD Criteria और रूल्स आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी होता है ताकि इन फ्यूचर आपके लिए कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले जान लेते हैं Axis Bank के FD Criteria के बारे में। अगर मिनिमम FD की बात करें तब मिनिमम पांच हजार से आप FD कर पाओगे। अगर FD ड्यूरेशन की बात करें यानी कितना दिन के लिए आप FD कर सकते हैं तब मिनिमम सात दिन और मैक्सिमम दस साल के लिए आप FD कर सकते हैं। अगर लोन अगेंस्ट FD की बात करें तब वो भी फैसिलिटी अवेलेबल है, यानी अगर आप चाहे तो आपके FD के ऊपर 90% तक लोन ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका FD का अमाउंट है एक लाख रुपीस, तब आप एक लाख के ऊपर 90% तक यानी नब्बे हजार तक लोन ले पाएंगे। अगर नॉमिनेशन फैसिलिटी की बात करें तब वो भी फैसिलिटी अवेलेबल है, यानी अगर आप चाहे तो आपके FD के लिए किसी को नॉमिनी रख सकते हैं। अगर आइडेंटिटी प्रूफ की बात करें तब पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और आधार कार्ड, इन तीनों में से कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ आपके लिए रहना जरूरी है और साथ ही साथ पैन कार्ड का भी रहना बहुत ही जरूरी है। अगर प्रीमैच्योर विड्रॉल की बात करें यानी अचानक अगर आपकी पैसे की जरूरत पड़े तब अगर आप चाहे तो आपके FD का अमाउंट मैच्योर होने से पहले ही आप उठा पाओगे, लेकिन उस सिचुएशन में मैक्सिमम वन परसेंट तक बैंक से चार्ज किया जाएगा। तो गाइज, ये सब था बेसिक क्राइटेरिया जो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी था। तो चलिए आप जान लेते हैं Axis Bank के न्यू FD के इंटरेस्ट रेट के बारे में। Axis Bank का जो न्यू FD इंटरेस्ट रेट है वो छह मई 2021 से लागू हुआ है और न्यू जो इंटरेस्ट रेट है अलग अलग टाइम के लिए FD करने पर कहीं पर ज्यादा और कहीं पर कम इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा, इसलिए आपको इंटरेस्ट रेट ठीक से समझना है। तो चलिए देख लेते हैं Axis Bank में FD करने पर किस तरह से इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। गाइज, अगर आप सात दिन से उनतीस दिन के लिए FD करते हैं तब आपका जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो है 2.5% और सीनियर सिटीजन के लिए भी इंटरेस्ट सेम रहेगा यानी 2.50%। अगर आप 30 दिन से तीन महीने के कम के समय के लिए FD करते हैं तब भी आपका इंटरेस्ट रेट सेम रहेगा, यानी नॉर्मल पीपल के लिए 3% और सीनियर सिटीजन के लिए भी 3%। अगर आप तीन महीने से छह महीने के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 3.50% और सीनियर सिटीजन के लिए भी इंटरेस्ट रेट सेम रहेगा यानी 3.50%। अगर आप छह महीने से एक साल के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 4.40%। लेकिन सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट थोड़ा ज्यादा रहेगा, यानी सीनियर सिटीजन के लिए छह महीने से एक साल के कम के समय के लिए FD करने पर इंटरेस्ट रेट रहेगा 4.65%। अगर आप एक साल से एक साल पांच दिन के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.10% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75%। अगर आप एक साल पांच दिन से एक साल ग्यारह दिन के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.15% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.80%। अगर आप एक साल ग्यारह दिन से पंद्रह महीने के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.10% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75%। अगर आप पंद्रह महीने से अठारह महीने के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.20% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.85%। अगर आप अठारह महीने से दो साल के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.25% और सीनियर सिटीजन के लिए FD का इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.90%। अगर आप दो साल से तीस महीने के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.40% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 6.05%। अगर आप तीस महीने से पांच साल के कम के समय के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.40% और सीनियर सिटीजन के लिए FD का इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.90%। अगर आप पांच साल से मैक्सिमम दस साल के लिए FD करते हैं, यानी पांच साल से दस साल के बीच में FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75% और सीनियर सिटीजन के लिए FD का इंटरेस्ट रेट रहेगा 6.50% जो कि मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट है। तो ये था न्यू FD इंटरेस्ट रेट। यहाँ पे कुछ ऐसा टाइम पीरियड है जहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जैसे कि अगर आप एक साल के लिए FD करना चाहते हैं तब एग्जैक्ट एक साल के लिए FD करने पर आपका थोड़ा लॉस होगा। जैसे कि अगर आप एक साल के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा नॉर्मल पीपल के लिए 5.10% और सीनियर सिटीजन के लिए 5.75%। लेकिन अगर आप सिर्फ पांच दिन ज्यादा FD करते हैं, यानी एक साल पांच दिन के लिए FD करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट 0.05% एक्स्ट्रा दिया जाएगा, यानी एक साल पांच दिन के लिए FD करने पर आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.15% और सीनियर सिटीजन के लिए FD का इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.80%। तो चलिए आप देख लेते हैं, अगर आप एक लाख का FD डिफरेंट टाइम के लिए करते हैं, यानी एक लाख का FD एक साल के लिए करते हैं या फिर पांच साल के लिए करते हैं या फिर मैक्सिमम दस साल के लिए करते हैं तब कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। अगर आप एक लाख का FD एक साल के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.10% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख पांच हजार एक सौ अठानब्बे रुपया, यानी एक लाख का FD एक साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है पांच हजार एक सौ अठानब्बे रुपया का। अगर आप एक लाख का FD सीनियर सिटीजन के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख पांच हजार आठ सौ पचहत्तर रुपया, यानी एक लाख का FD सीनियर सिटीजन के लिए एक साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है पांच हजार आठ सौ पचहत्तर रुपया का।
अगर आप एक लाख का FD पांच साल के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख तैंतीस हजार छत्तीस रुपया। यानी एक लाख का FD पांच साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है तैंतीस हजार छत्तीस रुपया। अगर आप एक लाख का FD सीनियर सिटीजन के लिए पांच साल के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 6.50% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख अड़तीस हजार बयालीस रुपया। यानी सीनियर सिटीजन के लिए एक लाख का FD पांच साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है अड़तीस हजार बयालीस रुपया का। अगर आप एक लाख का FD दस साल के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 5.75% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख छिहत्तर हजार नौ सौ सतासी रुपया। यानी एक लाख का FD दस साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है छिहत्तर हजार नौ सौ सतासी रुपया का। अगर आप सीनियर सिटीजन के लिए एक लाख का FD दस साल के लिए करते हैं तब आपका इंटरेस्ट रेट रहेगा 6.50% और आपका मैच्योरिटी अमाउंट होगा एक लाख नब्बे हजार पांच सौ छप्पन रुपया। यानी एक लाख का FD सीनियर सिटीजन के लिए दस साल के लिए करने पर आपका टोटल फायदा होता है नब्बे हजार पांच सौ छप्पन रुपया का। तो गाइज अगर देखा जाए तो न्यू FD का जो इंटरेस्ट रेट है वो नॉर्मल पीपल के लिए मिनिमम है 2.50% और मैक्सिमम है 5.75% और सीनियर सिटीजन के लिए जो FD का इंटरेस्ट रेट है वो मिनिमम है 2.50% और मैक्सिमम है 6.50%, जो कि मेरे हिसाब से बहुत कम नहीं है या फिर बहुत ज्यादा भी नहीं है, स्टैंडर्ड FD का इंटरेस्ट रेट है। तो अगर देखा जाए तो अभी के टाइम पे Axis Bank बहुत ही ट्रस्टेड बैंक है। तो इस हिसाब से अगर आप 6.50% इंटरेस्ट पाने पर संतुष्ट होंगे तो मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूंगा Axis Bank आपके लिए एक सही ऑप्शन हो सकता है। या फिर अगर आप FD के ऊपर इससे ज्यादा इंटरेस्ट पाना चाहते हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूंगा किसी अन्य बैंक में आप FD कर सकते हैं जहां पे आपको ज्यादा फायदा मिले। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर कोई डाउट रहे तो comment करके जरूर बताएं, मैं आपका comment का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.